चलिए दोस्तों, स्वागत करता हूं मैं सौरभ नामदेव Aadhar Academy के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म पे, जहां साइंस के क्वेश्चनों की सीरीज को लगातार आगे बढ़ाते हुए MPPSC मेंस में Biology के सेगमेंट को हम डिस्कस कर रहे थे। क्वेश्चन का लेवल जो है निश्चित रूप में आप लोग काफी फैमिलियर हो चुके होंगे। लिखना क्या होता है, किस तरह से लिखते हैं, इन चीजों की ओर निश्चित रूप में आपने सोचना जरूर शुरू कर दिया होगा। लेकिन कई लोगों की यदि कलम नहीं चल रही है तो वो बिल्कुल भी परेशान ना हो, क्योंकि जैसे जैसे सेशन गुजरते चले जाएंगे निश्चित रूप में अपने आप एक कॉन्फिडेंस जनरेट होता चला जाएगा और आप बेहतर से बेहतर कर पाएंगे। तो बहरहाल इन्हीं बातचीतों के साथ में आज हम जिस पर्टिकुलर टॉपिक को शुरू करने वाले हैं वो टॉपिक बहुत महत्वपूर्ण है, कोशिका। तो हमारे जो सेगमेंट Biology में निश्चित रूप में जो यह चैप्टर है कोशिका, इसमें हमको कोशिका के बारे में बेसिक पढ़ना है। और कोई भी कोशिका, चाहे वो प्लांट Cell हो चाहे वो एनिमल Cell हो, मतलब कोई भी पादप कोशिका या जंतु कोशिका, जिन जिन कोशिकांगों से अर्थात Cell ऑर्गन से मिलकर बनती है, उनके बारे में इस चैप्टर में हमको समरी बतानी है। शुरुआत हमेशा की तरह मैं बिल्कुल समय नहीं गवा रहा आपका, मुद्दे की चीज से शुरू करते हैं। तो शुरुआत हम करते हैं सबसे पहले पहले थ्री मार्कर के क्वेश्चन के साथ में। और पहला जो थ्री मार्कर का क्वेश्चन है कि जो हमारा चैप्टर है, जी हाँ कोशिका, ये वास्तविकता में होती क्या है। तो चलिए आइए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले इस सवाल का जवाब ढूंढते हैं कि वास्तविकता में Biology में जो हमेशा पहला टॉपिक होता है कोशिका, ये है क्या। तो यदि आपको कोशिका के बारे में समझना है बेटा जी, तो आपने समझना होगा कोशिका सिद्धांत के बारे में। ये कोशिका सिद्धांत एक ऑलरेडी मींस थ्री मार्कर क्वेश्चन। कोशिका सिद्धांत जिसको हम Cell Theory कहते हैं, ये एक जूलॉजिस्ट और एक बॉटनिस्ट ने दी थी, जिनको हम कहते हैं स्लेडन और स्वान। मतलब स्लेडन और स्वान नामक दो साइंटिस्ट हैं, आप अच्छे से देख लीजिए, ये स्लेडन और ये स्वान, ये दो ऐसे साइंटिस्ट हैं जिन्होंने सबसे पहले कोशिका सिद्धांत दिया था। और इसी कोशिका सिद्धांत में उन्होंने बताया था कि इस दुनिया में जितने भी सजीव होते हैं, जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं इस दुनिया में, वो सभी या तो एक कोशिका से या बहुत सारी कोशिकाओं से मिलकर बने होते हैं। जैसे आप, मैं और हम सब, मतलब निश्चित रूप में जीव जंतुओं की कैटेगरी में हम लोग आते हैं, कॉर्डेटा फाइलम में हम आते हैं। तो हम और हमारे जैसे और भी जो दूसरे जीव जंतु हैं, चूंकि हम सजीव हैं, इसी तरह से पेड़ पौधे भी सजीव होते हैं। ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये जेसी बोस ने कहा था, जिन्होंने कैस्कोग्राफ यंत्र बनाया था। तो इस दुनिया में जितने भी सजीव होते हैं वो सभी के सभी कोशिकाओं से मिलकर जरूर बनते हैं।
और एक कैटेगरी होती है सजीवों में जिसको हम कहते हैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म, सूक्ष्म जीव। अब सूक्ष्म जीव यदि लिविंग ऑर्गेनिज्म में आते हैं तो निश्चित रूप में वो भी कोशिका से मिलकर जरूर बने होंगे। जैसे अमीबा, अमीबा भी दरअसल में एक तरह का लिविंग ऑर्गेनिज्म है, एक तरह का सजीव है, भले ही वो एक कोशिका से क्यों ना मिलकर बना हो। तो इस दुनिया में जितने भी सजीव होते हैं वो सभी जिस चीज के जरिए मिलकर बनते हैं उसे ही कोशिका कहते हैं। ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये स्लेडेन और स्वान बता रहे हैं अपने कोशिका सिद्धांत में। आगे चल के कोशिका सिद्धांत में स्लेडेन और स्वान ये भी बताते हैं कि हमारे शरीर के अंदर लाइफ पाई जाती है। तो मानव जीवन की जो संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई है, मतलब ह्यूमन बॉडी की जो स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट है, वो कोशिका ही कहलाती है। और इस तरह से हमारे शरीर की जो एकलक इकाई है, ये सिंगल यूनिट है, वो कोशिका कहलाती है। क्यों? क्योंकि हमारा जो शरीर है, हमारी जो बॉडी है, लगभग लगभग 5000 अरब या 5 ट्रिलियन Cell से मिलकर बनती है। तो कहने का सीधा सा मतलब है कि हमारा जो शरीर है ये बहुत सारी कोशिकाओं से मिलकर बनता है। अब इसके बाद यदि हम चलते हैं आगे की ओर, तो निश्चित रूप में जिस वर्ड के बारे में हम पढ़ रहे हैं अर्थात कोशिका, चलिए जरा से जल्दी से हम देख लेते हैं कि इसकी खोज कैसे हुई। तो कोशिका की खोज का यदि आप वाकया जानना चाहते हैं तो निश्चित रूप में आपको चलना होगा एक किताब की ओर, और ये किताब हमको ब्रिटेन में रखी हुई मिलेगी। बुक का नाम है माइक्रोग्राफिया। माइक्रोग्राफिया वो फर्स्ट बुक है जिसमें सबसे पहले Cell की रिसर्च और Cell की डिस्कवरी के एनालिसिस हमको मिलती है। और सबसे पहले जिस व्यक्ति ने Cell की खोज करी थी उनका पिक्चर आप सामने देख रहे हैं, वो दरअसल में एक ब्रिटिश बायोलॉजिस्ट हैं जिनका नाम है रॉबर्ट हुक। रॉबर्ट ब्राउन नहीं, क्योंकि रॉबर्ट ब्राउन ने तो केंद्रक खोजा था। तो रॉबर्ट हुक दरअसल में वो जीव विज्ञानी हैं ब्रिटेन के, जिन्होंने दरअसल में कोशिका की खोज की थी। अब मैं आपको सिर्फ और सिर्फ यहां यह बताने वाला हूं कि सबसे पहली जो कोशिका खोजी थी रॉबर्ट हुक ने खोजी थी, लेकिन सबसे पहली जो Cell थी वो डेड Cell डिस्कवर की थी, मृत कोशिका खोजी थी रॉबर्ट हुक ने। कॉर्क दरअसल में प्लांट का डेड पार्ट होता है और कॉर्क नामक प्लांट के मृत भाग में सबसे पहले कोशिका का दर्शन किया था रॉबर्ट हुक ने, और अपनी किताब माइक्रोग्राफिया में इस बात को उन्होंने रिप्रेजेंट भी किया था। तो इसलिए माइक्रोग्राफिया जो है इसको कोशिका विज्ञान की किताब कहते हैं। और सबसे पहले Cell की रिसर्च और Cell की डिस्कवरी इसी बुक में समराइज की थी रॉबर्ट हुक ने, इसलिए रॉबर्ट हुक को कोशिका विज्ञान का पिता या साइटोलॉजी का फादर भी कहते हैं।
अब यदि आपसे मैं पूछूं कि इस दुनिया की सबसे पहली कोशिका डेड Cell थी, तो इस दुनिया की सबसे पहली जीवित कोशिका कौन थी और कौन है उसके खोजकर्ता या डिस्कवरर, तो आपने निश्चित रूप में एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक का नाम जरूर सुना होगा, जो ब्रिटेन से ताल्लुकात रखते हैं। जी हां, ब्रिटेन से ताल्लुकात, माफी चाहता हूं, हॉलैंड से ताल्लुकात रखने वाले जो एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक हैं, उन्होंने ही दांतों के प्लग में, जिसे हिंदी में कहते हैं खुरचन में, सबसे पहले बैक्टीरिया, जो कि सबसे पहली लिविंग Cell थी, सबसे पहली सजीव कोशिका थी, उसकी खोज करी थी। मछली में आरबीसी खोजा था। सबसे महत्वपूर्ण बात जो मैं बोलने वाला हूं, मेल में टेस्टीज होते हैं और टेस्टीज मतलब वृषण में नर युग्मक या मेल गैमीट स्पर्म, जो मानव शरीर की सबसे छोटी कोशिका है, उसकी खोज करी थी। महिलाओं में अंडाशय होते हैं, अंडाशय के अंदर अंडाणु पाया जाता है और अंडाणु जो है मानव शरीर में सबसे बड़ी कोशिका का इसको दर्जा प्राप्त है। तो याद रखिएगा, सबसे पहली जीवित कोशिका जो है उसे हम जीवाणु कहते हैं, फिर आरबीसी भी जीवित कोशिका है, अंडाणु भी जीवित कोशिका है और शुक्राणु भी जीवित कोशिका है। तो इन चारों लिविंग Cell की डिस्कवरी हॉलैंड के एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक ने करी थी। तो कभी भी आपसे अगर पूछा जाए कि Cell की खोज किसने की थी, तो नो डाउट फर्स्ट Cell जो डिस्कवर की गई थी वो डेड Cell थी और जिसने डिस्कवर किया था वो रॉबर्ट हुक है। और निश्चित रूप में जो पर्सन पहली लिविंग Cell को डिस्कवर किया, एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक। अब इसके बाद यदि हम चलते हैं आगे की ओर, तो वही क्वेश्चन जिससे हमको कोशिका के बारे में बहुत कुछ जानने को, समझने को मिलता है, कोशिका का इंपॉर्टेंस हमको समझ में आता है। जी हाँ, कोशिका सिद्धांत मेंस का अगला थ्री मार्कर क्वेश्चन। तो जनरली यदि कोई चीज आपको इस तरह के ब्रैकेट में मिलती है ना, तो आप तत्काल समझ जाना कि ये जो है ये कोशिका सिद्धांत, मतलब ये जो लिखे हुए अंदर के पॉइंट है थ्री मार्कर के क्वेश्चन, ठीक है। तो कोशिका सिद्धांत, तो सबसे पहले मैंने आपको एक चीज पहले ही क्लियर कर दी कि कोशिका सिद्धांत जो है, याद रखिएगा, स्लेडन और स्वान ने दी थी। ये स्वान है और ये है स्लेडन महोदय, इन्होंने कोशिका सिद्धांत दिया था। तो निश्चित रूप में कोशिका सिद्धांत में क्या बात बोली गई है कि इस दुनिया में जितने भी सजीव हैं, चाहे हम हों, चाहे पेड़ पौधे हों, चाहे माइक्रो ऑर्गेनिज्म हो, सभी के सभी भले सिंगल Cell से मिलकर बने, लेकिन Cell से मिलकर ही बनेंगे। मतलब सभी सजीवों की structural and functional unit cell कहलाती है। मतलब जैसे हमारी बॉडी 5000 अरब Cells जब मिलेंगी तब हमारी बॉडी बनती है, और ये 5000 अरब Cell जब एक साथ फंक्शन करेंगे तब असल मायने में हमारी बॉडी फंक्शन करेगी। मतलब हमारी बॉडी की स्ट्रक्चरल और फंक्शनल दोनों यूनिट जो हैं वो Cell कहलाती है। तो ये बात सबसे पहले जहां बोली गई वो Cell Theory ही है।
सभी सजीव का शरीर या तो एक कोशिका से या एक से ज्यादा Cell से मिलकर बना होगा। जैसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म, बैक्टीरिया हो गए, निश्चित रूप में अमीबा हो गया, पैरामीशियम हो गया, युगलिना हो गया, ये भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है, ये भी सजीव है, लेकिन ये सजीवों के सूक्ष्म जीव की कैटेगरी में आते हैं। तो इस दुनिया में कोई भी सजीव है वो भले एक Cell से क्यों ना बना हो, जैसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म, लेकिन बना जरूर होगा। लेकिन इसी दौरान मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, सभी सजीव या तो एक Cell से बने होंगे या मल्टीपल Cell से बने होंगे। यहां मल्टीपल Cell का मतलब है इंसान और प्लांट। वायरस जो है सजीव और निर्जीव के बीच की कड़ी है, लिविंग और नॉन लिविंग के बीच की कनेक्टिव लिंक है, इसलिए वायरस कभी भी Cell के रूप में नहीं पाए जाते हैं। इसलिए वायरस को हम एक कोशीय जीव नहीं कहते हैं, अकोशीय जीव कहते हैं। मतलब नॉन सेलुलर ऑर्गेनिज्म में हम काउंट करते हैं वायरस को। तो जो सेकंड नंबर का पॉइंट लिखा है, एक्सेप्शन है कि इस दुनिया में जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है सब सिंगल Cell या मल्टीपल Cell से मिलकर बने होंगे, ये बात वायरस पे लागू नहीं होती। तो जब भी आप Cell Theory लिखें तो एक्सेप्शन में वायरस जरूर लिखें, इससे एग्जामिनर को काफी आसानी हो जाती है आपके आंसर को क्लिक करने में या सही करने में। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, कोई भी Cell हो, चाहे वो हमारी Cell हो जिसे हम एनिमल Cell कहेंगे, कोई भी प्लांट Cell हो, निश्चित रूप में इन दोनों Cell के बीच में एक न्यूक्लियस जरूर पाया जाता है और न्यूक्लियस ही पूरी की पूरी Cell के फंक्शनिंग को कंट्रोल करता है। जैसे हमारा ब्रेन हमारी पूरी बॉडी को कंट्रोल करता है, उसी तरह से यह सिस्टम Cell के अंदर पाया जाता है। तो Cell का असल मायने में जो ब्रेन होता है वो न्यूक्लियस होता है या केंद्रक होता है, जिसके खोजकर्ता रॉबर्ट ब्राउन, रॉबर्ट हुक ने कोशिका खोजी थी, वो भी डेड Cell. अब इसके बाद जब हम चलते हैं आगे तो मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, आपसे हमेशा क्वेश्चन पूछा जाता है Cell Theory और आप बता देते हैं, लेकिन यदि कभी आपसे क्वेश्चन पूछा जाए मॉडर्न Cell Theory या आधुनिक कोशिका सिद्धांत, तो आपको सिर्फ और सिर्फ कहना है इतना कि कोशिका जो होती है उसके बारे में बहुत सी इंफॉर्मेशन हमको Cell Theory में मिली। Cell Theory के जितने भी पॉइंट हैं, यदि उनमें लास्ट में ये वाला पॉइंट ऐड कर दिया जाए जो बताया था रोडोल्फ विरचाउ ने कि कोई भी एक Cell जो डिवाइड होकर दो न्यू Cell या डॉटर Cell बनाती है, तो जो बनी हुई न्यू डॉटर Cell है वो वास्तविकता में पूर्ववर्ती Cell के डिवीजन से ही बनी है। मतलब एक लिवर Cell से मान लीजिए दो नई लिवर Cell बनी, तो ये दो नई लिवर Cell पहले लिवर Cell ही डिवाइड हुई होंगी, तभी तो दो नई लिवर Cell बनी। मतलब प्रत्येक नई कोशिकाएं अपनी पूर्ववर्ती कोशिकाओं के डिवीजन से बनती हैं। सिर्फ इतनी सी बात Cell Theory में ऐड कर दी थी रुडोल्फ विरचाउ ने और बना दिया मॉडर्न Cell Theory, आधुनिक कोशिका सिद्धांत। तो आपसे कभी भी अगर कोशिका सिद्धांत पूछा जाए तो स्लेडेन स्वान, लेकिन आधुनिक कोशिका सिद्धांत पूछा जाए तो रुडोल्फ विरचाउ। और ये स्टेटमेंट सबसे इंपॉर्टेंट होगा कि हर जो न्यूली Cell फॉर्म होती है वो शुरुआती जो Cell एग्जिस्ट करती है उसके डिवीजन से बनती है। तो ये चीज आपको याद रखनी। अब इसके बाद हम यदि चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, तो सबसे महत्वपूर्ण चीज, जैसे मेरी बात ध्यान से सुनेगा, Biology में हम सजीवों का अध्ययन करते हैं। सजीव कौन है जिनका Biology में स्टडी किया जाता है? सजीव या लिविंग ऑर्गेनिज्म में प्लांट भी आता है, एनिमल भी आते हैं और निश्चित रूप में माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी आते हैं। तो अभी हम माइक्रो ऑर्गेनिज्म को साइड में कर रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ बात कर रहे हैं कि इस दुनिया में जितने भी प्लांट हैं, जितने भी पादप हैं, वो सभी के सभी प्लांट Cell से मिलकर बने होंगे। इसी तरह से इस दुनिया में जितने भी जंतु हैं, जैसे हम भी निश्चित रूप में एनिमल की कैटेगरी में आते हैं, तो हम भी बहुत सारी एनिमल Cell से मिलकर बने होंगे। मतलब मल्टीपल प्लांट Cell से प्लांट बना होगा और बहुत सारी जंतु कोशिकाओं से मिलकर जंतु बना होगा। अब मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, आपसे कभी भी अगर मेंस में क्वेश्चन पूछा जाएगा तो क्वेश्चन एकदम सिंपल पूछा जाएगा, एनिमल Cell और प्लांट Cell में अंतर बतलाइए। अंतर तो बहुत सारा है, ये क्वेश्चन सीधे सीधे फाइव मार्कर में आता है, इलेवन मार्कर में भी दे सकता है। लेकिन यदि बिल्कुल बेसिक से शुरू करें तो मैं चाहता हूं कि ये चीज आपको बहुत अच्छे से बने, तो आप सबसे पहले यहाँ एक सिंपल सी चीज देखिए कि आपको यहाँ दो Cell दिख रही होंगी। निश्चित रूप में जो Cell आपको रेक्टेंगुलर दिख रही है, जो Cell आपको आयताकार संरचना में दिख रही है, बेटा जी यही है प्लांट Cell. मतलब प्लांट Cell आयताकार होती है। अगर आप प्लांट Cell को देख रहे होंगे तो निश्चित रूप में इसमें हरा कलर आपको दिख रहा होगा। हरा कलर मतलब कलर पिगमेंट, और कलर पिगमेंट मतलब क्लोरोप्लास्ट या क्लोरोफिल मतलब प्लास्टिड। तो ये दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज हो गई कि कलर पिगमेंट क्लोरोप्लास्ट के कारण इस दुनिया में जितनी भी प्लांट Cell हैं सब अपना फूड फोटोसिंथेसिस प्रोसेस से खुद बनाती हैं, मतलब ऑटोट्रॉपिक बिहेवियर, स्वपोषण दर्शाती हैं। अब इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट चीज, यदि ये प्लांट Cell का स्ट्रक्चर है तो कभी भी जब हम किसी भी Cell की स्टडी करते हैं तो हम हमेशा बाहर से अंदर की ओर स्टडी करते हैं। जब हम प्लांट Cell का निश्चित रूप में स्ट्रक्चर देखते हैं बाहर से अंदर की ओर, तो प्लांट Cell का सबसे आउटर पार्ट जो होता है डेड पार्ट से मिलकर बनता है, और वो डेड पार्ट काफी मोटा स्ट्रक्चर है, उसे हम कहते हैं Cell वॉल, या उसे को हम कहते हैं कोशिका भित्ति। मतलब प्लांट Cell का जो सबसे आउटर स्ट्रक्चर होता है, जो ये आप हरे कलर में या ग्रीन कलर में आप जो देख रहे हैं, यही दरअसल में Cell वॉल कहलाता है।
अब मेरी बात ध्यान से सुनेंगे, हम लोग जंतु हैं या बिल्ले हो, बिल्ले हो गए, कुत्ती हो गए, है ना, और भी बहुत सारे <laughs> जीव हो गए जिनको हम जानते हैं। तो ये सभी जंतु जो हैं और हम भी निश्चित रूप में ये इनके अंदर यदि Cell देखी जाए तो ज्यादातर Cell आपको इस तरह से मिलेंगे, ओवल शेप स्ट्रक्चर, अंडाकार संरचना। तो यदि कभी हम एनिमल Cell का आउटर स्ट्रक्चर चेक करते हैं तो याद रखिएगा कभी भी Cell वॉल नहीं मिलती है। Cell वॉल दरअसल में बाह्य संरचना है निश्चित रूप में प्लांट Cell में, लेकिन कभी भी Cell वॉल आपको नहीं मिलेगी एनिमल Cell में। एनिमल Cell का सबसे आउटर स्ट्रक्चर होता है प्लाज्मा मेम्ब्रेन। तो ये आप सिंपल सी चीज याद रखेंगे। अब आता है सबसे महत्वपूर्ण बात, यदि ये एनिमल Cell है और यदि ये है प्लांट Cell, तो मैं यहीं से क्वेश्चनों की शुरुआत कर रहा हूं एकदम बेसिक से, आगे मैं सारी चीजें क्लियर करूंगा। अगर मैं आपसे पूछूं कि यदि ये एनिमल Cell है, एनिमल Cell में सबसे बड़ा Cell ऑर्गन कौन सा होता है, सबसे बड़ा कोशिकांग किसे कहते हैं? जिस तरह से हमारा शरीर 80 अंगों से मिलकर बनता है, इसी तरह से एक कोशिका कोशिकांगों से मिलकर बनती है और उन्हीं कोशिकांगों को इंग्लिश में Cell ऑर्गन कहते हैं या Cell ऑर्गेनल्स कहते हैं। तो अब आप खुद देखिए, ये एक Cell दिख रही है, इस Cell में जो बीच में स्ट्रक्चर है इसको हम कहते हैं न्यूक्लियस। एनिमल Cell में मतलब जंतु कोशिका में सबसे बड़ा कोशिकांग Cell के बिल्कुल ठीक बीचों बीच पाया जाता है और उसी को हम केंद्रक कहते हैं। जबकि यदि मैं बात करूं कि एनिमल Cell में सबसे स्मॉलेस्ट Cell ऑर्गन कौन से हैं, तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की सरफेस पे जो आपको ये दिख रहे हैं बिंदु या दानेदार संरचना वाले, इनको कहते हैं राइबोसोम। ये राइबोसोम वही Cell ऑर्गन है जिनको प्रोटीन सिंथेसिस फैक्ट्री कहा जाता है। पैलाडे ने इनकी खोज करी थी। 70S और 80S में राइबोसोम डिवाइड होते हैं। यही राइबोसोम जो हैं ये एनिमल Cell में भी सबसे छोटा Cell ऑर्गन है, प्लांट Cell में भी सबसे छोटा Cell ऑर्गन भी दरअसल में यही राइबोसोम होते हैं। मतलब चाहे एनिमल Cell हो चाहे प्लांट Cell हो, सबसे छोटा Cell ऑर्गन कौन सा होगा? राइबोसोम। लेकिन अब बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आपसे कभी भी क्वेश्चन पूछा जाए कि एनिमल Cell में और प्लांट Cell में सबसे बड़ा डिफरेंस क्या है, तो आप तैयार रहिएगा इस बात के लिए। आपको कहना है कि एनिमल Cell के ठीक बीचों बीच में जो चीज सबसे ज्यादा सबसे बड़े मात्रा में प्रेजेंट है वो है न्यूक्लियस। लेकिन यदि आप प्लांट Cell में देखेंगे, ठीक बीचों बीच आपको लगभग 80% पोर्शन या 70% पोर्शन प्लांट Cell में खाली मिलेगा। इसे हम कहते हैं वैक्यूल। तो जो ये हम देख रहे हैं ये दरअसल में वैक्यूल या हिंदी में कहते हैं रिक्तिका। और आप देख रहे होंगे ये न्यूक्लियस साइड में आपको दिख रहा है। तो पहले तो ये चीज आप कंफर्म कर लीजिए कि एनिमल Cell में जो सबसे बड़ा Cell ऑर्गन है वो प्लांट Cell में नहीं है। प्लांट Cell में सबसे बड़ा Cell ऑर्गन वही है जो कलर पिगमेंट है, जिसको हम कहते हैं क्लोरोफिल। और क्लोरोफिल दरअसल में प्लास्टिड या लवक के अंतर्गत आता है। तो कभी भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि प्लांट Cell में सबसे बड़ा Cell ऑर्गन कौन सा है, क्लोरोप्लास्ट या प्लास्टिड। अब इनके बारे में और भी बातें मैं आपको बताऊंगा, ये धीरे धीरे आगे जैसे मैं बताऊंगा आपको कि कभी भी आप ध्यान से सुनिएगा मेरी बात, सेंट्रोसोम और लाइसोसोम, तो ये हो गए आपके सेंट्रोसोम और ये लाइसोसोम, ये हमेशा आपको एनिमल Cell में देखने को मिलेंगे। जैसे कि आप चित्र में देख रहे हैं, ये सेंट्रोसोम है और ये लाइसोसोम है। आप ढूंढ ढूंढ कर थक जाएंगे, लेकिन आपको प्लांट Cell में ना तो सेंट्रोसोम मिलेगा और याद रखिएगा ना लाइसोसोम मिलेगा। अब आती सबसे महत्वपूर्ण चीज, अगर कोई आपसे पूछे प्लांट Cell में और एनिमल Cell में सबसे बड़ा डिफरेंस आप बताइए, या प्लांट Cell में और एनिमल Cell में जो सिमिलैरिटी हो सकती है आप बताइए, तो आपको इस चित्र को बहुत अच्छे तरीके से याद रखना है और इस चित्र को बढ़िया तरीके से अपने माइंड में सेट करना है दोस्तों। कैसे? सबसे पहले आप देखिए, ये आपको ओवल शेप स्ट्रक्चर दिख रहा है, निश्चित रूप में ये ओवल शेप स्ट्रक्चर ही कहलाता है एनिमल Cell. सबसे इंपॉर्टेंट जी, रेक्टेंगुलर स्ट्रक्चर दिख रहा, ग्रीन कलर दिख रहा, मतलब कलर पिगमेंट है, क्लोरोप्लास्ट है, मतलब ये प्लांट Cell है। ऐसे कंफर्म कर लेते हैं। अगर ये नहीं करना तो सबसे आउटर स्ट्रक्चर क्या होता है, निश्चित रूप में Cell वॉल होता है। Cell वॉल सिर्फ प्लांट Cell में पाई जाती है, मैंने आपको बताया था। Cell वॉल कहाँ नहीं पाया जाता है, एनिमल Cell में नहीं होती है। तो ध्यान से सुनेगा मेरी बात जो मैं आपको समझा रहा हूं। जंतु कोशिका में, मतलब एनिमल Cell में, इस Cell की बात कर रहा हूं मैं, माइनस ENT का मतलब होता है एब्सेंट, जो संरचना नहीं पाई जाती है। अच्छे से देखिए, सबसे पहले मैंने आपको बताया Cell वॉल, एनिमल Cell में Cell वॉल नहीं होती है, तो ये Cell वॉल मतलब कोशिका भित्ति नहीं होती। और दूसरी चीज, एनिमल Cell में यदि क्लोरोप्लास्ट होता तो हमको इतना दौड़ भाग करने की जरूरत नहीं होती, हम सूर्य प्रकाश के नीचे खड़े होते और फोटोसिंथेसिस के जरिए भोजन बना लेते, और ये पूरी पृथ्वी पे हमारा अस्तित्व ही शायद होता या नहीं होता, एक नई डिबेट इस पे शुरू हो जाती। तो दो चीजें आपको बहुत अच्छे से याद रखनी है कि हमारे शरीर में, मतलब हमारे शरीर की ज्यादातर Cell कैसी है, एनिमल Cell. एनिमल Cell में Cell वॉल नहीं पाई जाती है, मतलब सबसे आउटर स्ट्रक्चर नहीं पाया जाता है, और दूसरी चीज क्लोरोप्लास्ट नहीं पाया जाता है। और जो चीजें नहीं पाई जाती हैं जंतु कोशिका में, वही चीजें प्लांट Cell में आपको बड़े आराम से देखने को मिलेंगी। अब आता है सबसे इंपॉर्टेंट चीज, प्लांट Cell में कौन से Cell ऑर्गन नहीं पाए जाते हैं? तो मैंने हल्का सा क्लू आपको प्रीवियस अभी स्लाइड में दिया था। अच्छे से देखिए, atom bomb of the cell, इनको कहते हैं लाइसोसोम, इनको स्वीपर ऑफ द Cell भी कहते हैं। इसी तरह से सेंट्रोसोम वे स्ट्रक्चर होते हैं या वे Cell ऑर्गन होते हैं जिनकी खोज टी वावेरी ने की थी और Cell डिवीजन में यही सेंट्रोसोम जो हैं वो मदद करते हैं। तो ये दोनों के दोनों संरचनाएं जिनके लास्ट में सोम सोम होता है, चाहे लाइसोसोम हो और अच्छे से देख लीजिए सेंट्रोसोम हो, हिंदी में इनको लाइसोसोम और निश्चित रूप में सेंट्रोसोम को तारककाय भी कहते हैं। ये दोनों के दोनों इधर देखने को मिलेंगे। जैसे कि आप देखिए ये लाइसोसोम आपको एनिमल Cell में देखने को मिल रहा है और सेंट्रोसोम भी निश्चित रूप में आपको यहाँ देखने को मिलेगा, लेकिन इसमें चित्र में ड्रॉ नहीं किया गया है। प्लांट Cell में कभी भी ये दोनों स्ट्रक्चर आपको देखने को नहीं, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। मतलब दोनों सोम जो है वो प्लांट Cell में एब्सेंट होते हैं। अब ध्यान से सुनिएगा, कोशिका का बेसिक यहां हो जाता है समाप्त। अब हम आगे जब बढ़ते हैं तो निश्चित रूप में कोई भी कोशिका, चाहे प्लांट Cell हो चाहे एनिमल Cell हो, जिन जिन Cell ऑर्गन से मिलकर बनेगी उनके बारे में हमको थ्री थ्री मार्कर में यदि कभी चीजें लिखने को आ गई या कभी पूछ लिया तो हमको चीजें बनना चाहिए। तो शुरुआत हम यहीं से करते हैं एक नए सेशन में कि आप सभी लोगों का इस्तेकबाल है, आप सभी लोगों का स्वागत है, वार्म वेलकम सभी लोगों का, क्योंकि अब हम सबसे इंपॉर्टेंट पोर्शन को डिस्कस करने वाले हैं। जिस तरह से हमारा शरीर, जिस तरह से ह्यूमन बॉडी 80 ऑर्गन से मिलकर बनती है, जिस तरह से कोई भी प्लांट जो है root, stem, bark, flower, fruit से मिलकर बनता है, बिल्कुल उसी तरह से कोई भी Cell जो है जिन एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट से मिलकर बनती है, जिन अवयवी घटकों से मिलकर बनती है, उन्हीं को तो हम Cell ऑर्गन कहते हैं, उन्हीं को तो हम कोशिकांग कहते हैं। तो चलिए देखते हैं एक एक कोशिकांग के बारे में और बड़े आराम से इसको हम पढ़ना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कोशिका भित्ति की। क्या है कोशिका भित्ति, चलिए आइए समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले आपको ये दो Cell दिख रही होंगी, एक प्लांट Cell दिख रही होगी और एक एनिमल Cell दिख रही होगी। थोड़ा सा क्लू मैंने आपको स्टार्टिंग में ही दिया कि अगर आप प्लांट Cell में सबसे बाहर का स्ट्रक्चर यदि चेक करते हैं जो काफी मोटा होता है, डेड पार्टिकल से मिलकर बनता है, Cell वॉल कहलाता है। याद रखेंगे कि प्लांट Cell का जो सबसे पहला स्तर होता है या प्लांट Cell में जो सबसे आउटर स्ट्रक्चर होता है वही दरअसल में Cell वॉल कहलाता है।
जस्ट अ सेकंड, हाँ ये चीज। अब ये जो Cell वॉल जो है निश्चित रूप में ये किसमें नहीं पाई जाती है बेटा जी? एनिमल Cell में तो नहीं पाई जाती, ये तो हम कंफर्म कर चुके। इसलिए एनिमल Cell में सबसे आउटर स्ट्रक्चर जो है वो हम किसको मानते हैं? वो हम मानते हैं Cell membrane को। तो ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है। अब सवाल पैदा ये होता है कि ये Cell वॉल जो है, हिंदी में जिसको हम कोशिका भित्ति कहते हैं, ये करती क्या है? तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज पाई जाती है प्लांट Cell में, तो निश्चित रूप में उसी में फंक्शन परफॉर्म होगा। डबल एस इसका फंक्शन होता है, मतलब प्रोटेक्शन देगी और साथ ही साथ में सुरक्षा या सपोर्ट भी देगी, क्योंकि सबसे आउटर स्ट्रक्चर है तो निश्चित रूप में कभी अगर आघात किया जाएगा प्लांट Cell पर तो सबसे पहले उस आघात को कौन झेलेगा? यही Cell वॉल, जो कि डेड मटेरियल है, जो कि सेलुलोज से मिलकर बनता है, ये ऑलरेडी आप जानते हैं ये। अब एक क्वेश्चन पूछा जाता है, बहुत कॉमन सा है ये क्वेश्चन, कि यदि कोई हमारे पास में प्लांट Cell है या कोई भी प्लांट की Cell है तो उसमें Cell वॉल किससे मिलकर बनता है? निश्चित रूप में सेलुलोज से मिलकर बनता है। इसी तरह से यदि हमारे पास में जीवाणु हो, आपने सुना होगा जीवाणु भी एक कोशिकीय जीव है, तो जीवाणु भी यदि एक कोशिकीय जीव है तो सबसे आउटर स्ट्रक्चर किससे मिलकर बनता है? याद रखिएगा पॉलीसैकेराइड। और पॉलीसैकेराइड जो है उसका नाम है पेप्टिडोग्लाइकोन, और साथ ही साथ में एक प्रोटीन भी है जिसको हम कह सकते हैं म्यूरेमिक एसिड भी बोल सकते हैं, इस तरह से। और कवक निश्चित रूप में एक कोशीय जीव है, तो कवक यदि एक कोशीय जीव है तो सबसे आउटर स्ट्रक्चर उसमें भी Cell वॉल होगा। Cell वॉल किससे मिलकर बनी होगी कवकों में? काइटिन से। और आप याद रखिएगा जो ये काइटिन है ये प्रकृति में व्याप्त दूसरे नंबर का सबसे बहुतायत में पाया जाने वाला कार्बनिक पदार्थ है। लेकिन यदि मैं आपसे पूछूं कि प्रकृति में सबसे ज्यादा मात्रा में पाया जाने वाला ऑर्गेनिक सब्सटेंस कौन सा है, तो नेचर में सबसे ज्यादा अबंडेंट जो सब्सटेंस है ऑर्गेनिक वो सेलुलोज है। तो इस दुनिया में जितने भी प्लांट आपको दिखते हैं निश्चित रूप में वो प्लांट जो हैं वो हायर लिविंग प्लांट होंगे, एंजियोस्पर्मिक प्लांट होंगे। अब ये क्या होते हैं मैं बताऊंगा आपको आगे चल के, जिनमें फूल फल पत्तियां ये सारी चीजें होती हैं वो उच्च स्तरीय पादप कहलाते हैं। और जितने भी प्लांट हैं निश्चित रूप में वो प्लांट Cell से मिलकर बने होंगे, और प्लांट Cell में Cell वॉल किससे मिलकर बनती? सेलुलोज से मिलकर बनती। तो बस आपको इतनी सी चीजें लिखनी है एकदम सिंपल तरीके से कि कभी अगर क्वेश्चन आता है कि Cell वॉल, तो बिल्कुल सिंपल कि प्लांट Cell का सबसे पहला लेयर होती है या सबसे बाह्य संरचना होती है जो कि एनिमल Cell में एब्सेंट होती है, ये चीज भी जरूर मेंशन करिएगा। फिर प्रोटेक्शन और सपोर्ट इसका मेन फंक्शन होता है, इस तरह से। अब इसके जस्ट बाद में हम चलते हैं कोशिका झिल्ली की ओर। कोशिका झिल्ली का मतलब क्या है, मेरी बात ध्यान से सुनिए।
चाहे हम बात करें एनिमल Cell की, एनिमल Cell कैसी होती है? स्फेरिकल शेप। तो स्फेरिकल शेप एनिमल Cell में भी दरअसल में जो ये दिख रही है यही दरअसल में Cell membrane है। और यदि मैं बात करूं प्लांट Cell की, तो प्लांट Cell में पहला स्ट्रक्चर होता है Cell वॉल, दूसरा Cell membrane. मतलब कहने का है चाहे एनिमल Cell हो उसमें भी Cell membrane होगी, प्लांट Cell हो उसमें भी Cell membrane होगी। मतलब सभी कोशिकाओं में, सभी कोशिकाओं में आपको Cell membrane या प्लाज्मा मेम्ब्रेन हमेशा देखने को मिलेगी। ये चीज आप सबसे पहले नोट डाउन करेंगे। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि जो प्लाज्मा झिल्ली होती है वो दो चीज से मिलकर बनती है, most important, first one is protein और दूसरी चीज है वसा। अब आप शायद समझ रहे होंगे कि एक Cell के लिए राइबोसोम की फंक्शनिंग क्यों इंपॉर्टेंट है। राइबोसोम क्या करता है? प्रोटीन सिंथेसिस, प्रोटीन निर्माण करता है। तो Cell में प्रोटीन की जरूरत कहां है? अच्छे से देख लीजिए, Cell membrane की फॉर्मेशन के लिए, क्योंकि Cell membrane दो चीज से मिलकर बनती है, एक प्रोटीन और दूसरा लिपिड। और तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि कार्य क्या होता है। अब मेरी बात ध्यान से सुनिएगा। Cell membrane मतलब कोशिका झिल्ली और Cell वॉल मतलब कोशिका भित्ति में सबसे बड़ा अंतर यह है कि जो Cell membrane होती है ना बेटा, ये परमिएबल नेचर की, सेमी परमिएबल नेचर की होती है, अर्धपारगम्य होती है। और जो Cell वॉल होती है वो 100% परमिएबल नेचर की होती है, 100% पारगम्य नेचर की होती है। मतलब कोशिका भित्ति के अंदर कोई पदार्थ आए, कोई पदार्थ जाए, कोशिका भित्ति को कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन Cell membrane जो है ये चीजों को सिलेक्ट करती है कि कौन इन एंड कौन आउट, इसलिए चयनात्मक पारगम्य होती है अपनी कोशिका झिल्ली। अब इसके बाद सबसे महत्वपूर्ण चीज आते हैं एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के बारे में एक चीज तो आपने जरूर सुनी होगी, नहीं सुना होगा तो मैं आपको बताता हूं। यदि मान लीजिए कोई Cell है, कोई भी Cell है, चाहे एनिमल Cell हो और चाहे प्लांट Cell हो, स्पेशली मैं बात कर रहा हूं एनिमल Cell की। एनिमल Cell में जो न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियस दो मेम्ब्रेन से मिलकर बनता है, इनर मेम्ब्रेन और यह है आउटर मेम्ब्रेन। तो आउटर मेम्ब्रेन के फोल्ड ही है दरअसल में एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, मतलब बाह्य केंद्रकीय झिल्ली ही दरअसल में एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को बनाती है। और एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम ही दरअसल में।
जंतु कोशिका का कंकाल तंत्र तैयार करते हैं। याद रखिएगा, जैसे हमारे शरीर को मैकेनिकल सपोर्ट कौन देता है? हमारे शरीर को मैकेनिकल सपोर्ट देती हैं दो सौ छह हड्डियां। बिल्कुल उसी तरह से एक जो कोशिका होती है बेटा, उसको मैकेनिकल सपोर्ट कौन देता है? अब मेरी बात बड़े ध्यान से सुनेगा। जंतु कोशिका में मैकेनिकल सपोर्ट एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम देते हैं, लेकिन प्लांट Cell में जो सपोर्ट देने का काम है वो Cell वॉल ने अपने जिम्मे ले रखा है। तो जंतु कोशिका का कंकाल तंत्र होता है दरअसल में एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, मतलब एनिमल Cell में एंडोस्केलेटन सिस्टम एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के द्वारा बनता है, जबकि प्लांट Cell का जो स्केलेटन सिस्टम है वो Cell वॉल के कारण ड्रॉ होता है। ये आप जरूर याद रखेंगे। अब इसके बाद एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का सबसे इंपॉर्टेंट कार्य क्या है? राइबोसोम को जगह देते हैं ताकि राइबोसोम प्रोटीन सिंथेसिस का फंक्शन परफॉर्म कर सके। और आपको पता होना चाहिए कि कुछ राइबोसोम जो होते हैं एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के ऊपर परमानेंट होते हैं और कुछ नहीं होते हैं। तो यदि राइबोसोम हैं उपस्थित एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के ऊपर तो इसे ही हम कहते हैं रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। और यदि राइबोसोम एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की सरफेस के ऊपर नहीं है तो निश्चित रूप में इसे कहते हैं स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। इस तरह से एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो है, इसके डिस्कवरर का नाम है कोलेमन, पोर्टर एंड क्लाउड। अब मेरी बात बड़े ध्यान से सुनिएगा, जो सबसे महत्वपूर्ण बात मेरे को समझानी है। राइबोसोम जो है, चाहे एनिमल Cell हो और चाहे प्लांट Cell हो, चाहे पादप कोशिका हो चाहे जंतु कोशिका हो, सबसे छोटा कोशिकांग यही है, सबसे स्मॉलेस्ट Cell ऑर्गन यही है। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात आती है, इसे कहते क्या है? मुझे नहीं लगता ये लाइन साइड किसी स्टूडेंट से ना बने, सब इससे फेमिलियर है। प्रोटीन सिंथेसिस फैक्ट्री, प्रोटीन का संश्लेषण होता है इस Cell ऑर्गन में। क्यों? क्योंकि याद रखिए, याद रखिएगा ये बात, जैसे हमारी ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के लिए प्रोटीन की रिक्वायरमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, उसी तरह से किसी भी Cell के ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के लिए प्रोटीन कंपलसरी है, प्रोटीन चाहिए ही चाहिए है। तो प्रोटीन जो बनाने की जवाबदारी है Cell के अंदर न्यूक्लियस ने राइबोसोम को दे रखी है। याद रखेंगे कि प्रोटीन सिंथेसिस फैक्ट्री राइबोसोम को कहा जाता है। अब जो राइबोसोम है ये वास्तविकता में किससे मिलकर बनते हैं?
जैसे प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो है, कोशिका झिल्ली जो है, याद रखिएगा, या प्लाज्मा झिल्ली जो है वो प्रोटीन और लिपिड से मिलकर बनती है। आप खुद यहाँ देखिए, राइबोसोम जो है वो प्रोटीन के साथ में इस बार लिपिड से नहीं, एक एसिड से मिलकर बनते हैं, जिसको हम कहते हैं आरएनए। अरे भाई आरएनए दरअसल में एक तरह का एसिड ही तो है, राइबोन्यूक्लिक एसिड, फॉस्फोरिक एसिड पाया जाता है, इस वजह से एसिड है आरएनए। मैं आपको आगे पढ़ाऊंगा। अब इसके बाद है उपस्थिति। राइबोसोम कहाँ पाए जाते हैं? तो जनरली राइबोसोम एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की सरफेस के ऊपर पाए जाते हैं। इसी वजह से तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम बेचारे दो प्रकार के हो जाते हैं, स्मूथ वाले और रफ वाले, खुरदुरी सतह वाले और निश्चित रूप में चिकनी सतह वाले। अब कार्य क्या है तो ध्यान से सुनिएगा। प्रोटीन के जरिए Cell को ग्रोथ एंड डेवलपमेंट में मदद मिलती है। तो राइबोसोम के ऊपर दरअसल में पूरी की पूरी जवाबदारी डाल दी गई है, भैया कोशिका की वृद्धि और विकास प्रोटीन से ही होगी और भाई तुमको ही दरअसल में प्रोटीन संश्लेषण करना है Cell के लिए, ये चीज है। अब इसके बाद एक सबसे महत्वपूर्ण और सबसे काम की बात जो मैं आपको बताने वाला हूं, शायद आपने कोशिका के अंदर, जैसे कि आपको ये चित्र में दिख रहा होगा, ये न्यूक्लियस दिख रहा होगा आपको, ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ये डॉटेड लाइक स्ट्रक्चर निश्चित रूप में राइबोसोम, और ये एक संरचना दिख रही है, यही है गोल्जी बॉडी। इसी को कहते हैं गोल्जी कॉय। सबसे पहले कैमिलियो गोल्जी ने दरअसल में इनको देखा था, इस स्ट्रक्चर को देखा था, इसलिए नाम पड़ गया था इनका गोल्जी बॉडी, इनको गोल्जी कॉय कहते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात जो मेरे को समझानी थी, यदि आप एनिमल Cell के अंदर देखेंगे तो एनिमल Cell में गोल्जी बॉडी को गोल्जी बॉडी कहते हैं, लेकिन यदि प्लांट Cell में हो गोल्जी बॉडी, फिर वहां पर इसका स्पेशल एक नाम है जिसे हम कहते हैं डिक्टियोसोम। कहने का सिंपल सा मतलब है कि एनिमल Cell में गोल्जी बॉडी होता है, प्लांट Cell में भी गोल्जी बॉडी होता है, लेकिन नाम हो जाता है डिक्टियोसोम। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज अब आता है कार्य। गोल्जी बॉडी का कार्य आपसे हमेशा पूछ सकते हैं। क्यों पूछ सकते हैं? सबसे पहली चीज तो आप एक बात अपने माइंड में स्टोर कर लीजिए, गोल्जी बॉडी का काम है सिक्रीशन करना, गोल्जी बॉडी का काम है स्त्रावण करना। क्यों? क्योंकि गोल्जी बॉडी कार्बोहाइड्रेट को लगातार अपने शरीर के अंदर से निकालते रहते हैं, और यदि प्लांट Cell है तो प्लांट Cell में Cell वॉल सेलुलोज से मिलकर बनती है, और सेलुलोज के निर्माण में भी निश्चित रूप में कार्बोहाइड्रेट काफी ज्यादा यूज होता है या लगता है। या Cell में जहां पर भी कार्बोहाइड्रेट की रिक्वायरमेंट होती है, निश्चित रूप में गोल्जी बॉडी ही दरअसल में कार्बोहाइड्रेट बना बनाकर Cell को प्रोवाइड कराता है। तो सबसे पहली चीज, कार्बोहाइड्रेट का उत्सर्जन ये स्ट्रक्चर करता है। प्रोटीन किसने बनाया? राइबोसोम ने बनाया। अब आती सबसे काम की बात, ध्यान से सुनिएगा।
यदि आप बहुत गौर से स्ट्रक्चर देख रहे होंगे गोल्जी बॉडी का, तो गोल्जी बॉडी अपने अंदर से कुछ इस तरह की संरचनाएं निकालती हैं जिनको हम कहते हैं खाली गोले। और ये खाली गोले यदि आप काट कर देखोगे तो उनमें कुछ नहीं होता है, सिर्फ हवा ही भरी होती है। तो यदि खाली गोले जो गोल्जी बॉडी निकालता है उनको इंग्लिश में हम कहते हैं वेसाइकल। अगर कभी वेसाइकल के अंदर कुछ एंजाइम भर जाएं जिनको हम कहते हैं हाइड्रोलिटिक एंजाइम, तो फिर वो खाली गोले या वेसाइकल वेसाइकल नहीं रहे, वो एक ऐसे Cell ऑर्गन में तब्दील हो चुके हैं जिनसे आप कोशिका के अपशिष्ट पदार्थों का प्रबंधन भी कर सकते हैं, और बहुत अधिक मात्रा में यदि एक साथ वो रप्चर होते हैं तो Cell भी समाप्त हो सकती है। मतलब मैं कहने का ये चाहता हूं कि लाइसोसोम जो है वो गोल्जी बॉडी की मदद से ही बनते हैं। लाइसोसोम का फॉर्मेशन गोल्जी बॉडी की हेल्प से ही होता है। गोल्जी बॉडी निकालते तो हैं खाली गोले या वेसाइकल, क्योंकि वो लगातार सिक्रीट करते हैं, लेकिन अगर उन्हीं खाली गोले या वेसाइकल के अंदर हाइड्रोलिटिक एंजाइम भर गए तो लीजिए फिर बन गया लाइसोसोम। तो लाइसोसोम के निर्माण में भी दरअसल में ये सहायक। अब इसके जस्ट बाद ये दो Cell ऑर्गन हैं अगले हमारे, लाइसोसोम और सेंट्रोसोम। कभी भी अगर इनके बारे में बेटा यदि लिखने को आए तो सबसे पहले हमको ये स्टेटमेंट लिखना है जो मैंने ऑलरेडी टॉप में लिख कर दिया है। प्लांट Cell में आपको ना तो लाइसोसोम देखने को मिलेगा ना सेंट्रोसोम देखने को मिलेगा, क्योंकि मैंने आपको शुरू में ही बताई ये बात कि सिर्फ और सिर्फ ये दोनों स्ट्रक्चर सोम, लाइसोसोम और सेंट्रोसोम हमेशा एनिमल Cell में देखने को मिलते हैं, प्लांट Cell में नहीं। इस तरह से इस Cell ऑर्गन से रिलेटेड जो चर्चा हुई इसका पार्ट वन यहां पर होता है क्लोज। अब इसके बाद इसके आगे के सेशन को हम कल करेंगे कंटिन्यू। निश्चित रूप में आप सभी लोग अपनी तैयारी को करते रहें बेहतर और मजबूत। Thank you, thank you very much.